Good morning children, welcome to my YouTube channel. बच्चों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 10। और क्वेश्चन नंबर 10 में क्या बोला है, C D and G H are respectively the bisectors of angle A C B and E G F such that D and H lie on sides A B and E F, F E sorry, of triangle ABC and triangle EFG respectively. If triangle ABE is similar to triangle FEG, then show that CD upon GH equals to AC upon FG. और सेकंड पार्ट में प्रूव करना है ट्राइंगल DCB सिमिलर है HGE के, और थर्ड में करना है DCA is similar to HGF। तो इसके लिए सबसे पहले जैसे हमें इंफॉर्मेशन दी है बच्चों उसके अकॉर्डिंग हम ट्राइंगल बनाएँगे। हमारे पास दो ट्राइंगल बोले हैं, एबीसी और EFG। ओके, तो दो ट्राइंगल बना लेंगे हम बच्चों। ये मैं बना लेती हूँ एक ट्राइंगल ए सी, ये हो गया ए बी सी। ओके, ये आ गया सी। और दूसरा, दूसरा हमारे पास कौन सा ट्राइंगल बोला है, ई एफ जी। जैसे हमने यहां से शुरू किया है बच्चों ए बी सी, वैसे ही दूसरा एंगल हम शुरू करेंगे। और दूसरे एंगल में क्या बोला है, दूसरे एंगल में दूसरा, सॉरी, दूसरा ट्राइंगल है E F G, E F G. Okay, ये बना दिया मैंने ट्राइंगल ई एफ जी। ओके, उसके बाद फिर हमें क्या बोला है कि angle A C B, A C B का जो बाइसेक्टर है देखो कैसे है, such that D and H lie on sides A B and E F. तो सबसे पहले ए बी पे कौन सा पॉइंट लाई कर रहा है बच्चों, डी पॉइंट, उसको बना लो। और फिर दूसरी कौन सी है, E F, E F side पे कौन सा पॉइंट लाई कर रहा है, एच पॉइंट। ओके, हम इन पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेंगे और यहां भी ज्वाइन कर दिया। अब देखो ये जो डी सी बना ये क्या बन गया, एंगल सी का बाइसेक्टर हो गया। वैसे ही जी एच जो है वो एंगल जी, ये जो एंगल ई जी एफ या एफ जी ई एंगल है इसका क्या हो गया, बाइसेक्टर हो गया। ओके, अगर ये इनको बाइसेक्ट कर रहे हैं तो हम इनको नाम डाल सकते हैं। इसको मैंने ले लिया 1 2 3 एंड 4।
ओके, अब सबसे पहले हमारे पास जो गिवन है हम उसको देखेंगे क्या क्या गिवन है बच्चों। सॉल्यूशन में हमारे पास गिवन है वी हैव, क्या बोला है कि ये जो ट्राइंगल, कौन सा triangle, triangle A, triangle A B C, triangle A B C है बच्चों, ये triangle A B C similar है किसके, ट्राइंगल एफ ई जी के। मतलब ये जो ए बी सी है और ये ट्राइंगल, ये दोनों आपस में क्या है, सिमिलर। ओके, सो हमें गिवन है we have triangle A B C similar to triangle F E G. Okay, ये दोनों सिमिलर है बच्चों। अगर ये सिमिलर हैं तो इसका मतलब देखो, जब हम ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों क्या हैं, एक तरह से बन रहे हैं देखो। तो इसका मतलब क्या हो गया हमारे पास, एंगल ए किसके इक्वल हो गया, एंगल एफ के इक्वल हो गया बच्चों। इसको हम फर्स्ट इक्वेशन नाम डाल देंगे। अब दूसरा ध्यान से देखना, और एंगल सी और एंगल जी भी इक्वल है क्योंकि हमारे पास सिमिलर ट्राइंगल है, तो दो एंगल तो हम सीपीएसटी से ले सकते हैं। तो angle one A angle F, दूसरा आ जाएगा angle C equals to angle G के। और अब देखो एंगल सी और जी पर हमारे पास बाइसेक्टर्स भी हैं, सी डी और जी एच, तो हम लिख सकते हैं half of angle C equals to half of angle G. Okay, ये दोनों हाफ हाफ एंगल, देखो अगर ये होल एंगल, पूरे पूरे एंगल एक दूसरे के इक्वल हैं तो जो इनको बाइसेक्ट कर रहे हैं इनके जो आधे आधे एंगल बने वो भी इक्वल होंगे। तो हम कैसे लिख सकते हैं इनको, देखो एंगल सी में दो हाफ बन गए वन और टू, और एंगल जी में दो बन गए थ्री और फोर। तो अगर हम देखें तो लाइक एंगल्स कौन कौन इक्वल है, एंगल वन थ्री के इक्वल है और एंगल टू जो है वो एंगल फोर के इक्वल है। सो हम लिख सकते हैं angle one equals to angle three and angle two equals to angle four, और इसको हम दे देंगे सेकंड नेम। ओके, ये हो गया सेकंड। अब बच्चों अब हम देखेंगे, अच्छा इसका रीजन लिख लो पहले, बिकॉज क्या है, C D and G H are bisector.
और कैसे बाइसेक्टर? रिस्पेक्टिवली। रिस्पेक्टिवली मतलब जो क्वेश्चन में दिए हैं वही। ओके, ये हो गया इसका रीजन। अब हम क्या करेंगे, अब हम सिमिलर करेंगे ट्राइंगल को, लेकिन सबसे पहले बच्चों इसमें देखो हमें जो फर्स्ट पार्ट में कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट चाहिए C D upon G H, A C upon F G, तो ये कहाँ से मिल रहे हैं हमें? ये हमें इस वाले ट्राइंगल से मिल रहे हैं। देखो यहाँ से सी डी भी यहाँ से मिल रहा है, जी एच भी यहाँ मिल रहा है और ए सी भी यहाँ मिल रहा है, एफ जी भी यहाँ मिल रहा है। तो इसका मतलब है कि सबसे पहले हमें जो थर्ड में ट्राइंगल बोला है सिमिलर करने को दो ट्राइंगल्स, उनको फर्स्ट पार्ट में करना पड़ेगा। तो अब हम देखेंगे देयरफॉर इन ट्राइंगल, कौन सा triangle? In triangle D C A and triangle दूसरा कौन सा है? H, H G F, D C A H G F. Okay, तो देखो बच्चों इनमें क्या क्या इक्वल है। इनमें एक तो एंगल ए और एंगल एफ, ये दोनों इक्वल है, हमने फर्स्ट इक्वेशन में प्रूव किया है। और वैसे ही जब बाइसेक्टर हो गए हैं तो एंगल टू एंगल फोर के इक्वल है, तो हम लिख सकते हैं angle A equals to angle F. Okay, इसको कहाँ से? फ्रॉम फर्स्ट, फर्स्ट इक्वेशन में हमने सॉल्व किया है। और angle two equals to angle four, और ये हमने किया है फ्रॉम सेकेंड, इसको सेकेंड से ले लेंगे, सेकेंड में प्रूव किया है। So therefore triangle D C A is similar to triangle H G F. कौन सा क्राइटेरिया लगा बच्चों? By angle angle criteria, criteria of similarity. Okay, ये हो गए सिमिलर। अगर ये सिमिलर हैं तो क्या होगा, इनकी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होगा बच्चों? इक्वल। सिमिलर Triangles के कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होता है? इक्वल होता है, या फिर एंगल्स इक्वल, जैसे सीबीसीटी से जो भी फाइंड आउट करना है। सो हम लिख सकते हैं नाउ, देखो ये कौन सा था, ये था थर्ड पार्ट, ये थर्ड पार्ट प्रूव किया बच्चों हमने पहले। अब इससे हम फर्स्ट पार्ट निकालेंगे। अब हम लिख सकते हैं फर्स्ट पार्ट के लिए since triangle D C A is similar to triangle G H G F, so C D upon G H equals to किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों? ये हो जाएगा हमारे पास ए सी अपॉन एफ जी के। और इसको हम क्या लिख लेंगे? इसको हम लिख लेंगे by C P S T. By C P S T से हो गया। दो पार्ट प्रूव हो गए बच्चों। अब आता है सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट में कौन से ट्राइंगल हैं? D C B and H G E. अब इनको हम लिख सकते हैं इन ट्राइंगल, ट्राइंगल का नाम लिखना है पहले, in triangle D C B and triangle H G E. Okay, अब ध्यान से देखना, C D B and H G E. Okay, अब इनमें सबसे पहले तो बच्चों देखो क्या है हमारे पास। हमारे पास एंगल वन और एंगल थ्री हमने सेकंड इक्वेशन में प्रूव किया है, तो हम लिख सकते हैं angle one equals to angle three, और किससे? फ्रॉम इक्वेशन टू। और देखो बच्चों एंगल बी और एंगल ई, ये भी दोनों में क्या हैं? इक्वल हैं। एंगल ई ये इसलिए हुआ क्योंकि हमारे पास जो पूरे ट्राइंगल हैं बड़े बड़े, ट्राइंगल ए बी सी किसके सिमिलर हैं? ट्राइंगल एफ ई जी के, इसलिए ये सिमिलर ट्राइंगल के सीपीएसटी पार्ट्स हैं। Okay, so therefore triangle DCB is similar to triangle HGE by कौन सा रूल लगा? Angle angle, by angle angle. Criteria लिख लो, रूल भी लिख सकते हो बच्चों, क्राइटेरिया ऑफ सिमिलरिटी, और यही हमें प्रूव करना था। सो आई होप बच्चों आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया है, और समझ आ गया है तो प्रैक्टिस करना और प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much.